कि हेलो दोस्तों टेक बाबन दोग्यार में आपका स्वागत है मैं नवीन आपका दोस्त आज फिर आपके सामने लेकर आयो एक नई वीडियो आज हम आपको बताएंगे आइफोन 5 के बारे में देखिए दोस्तों यह केबल आइफोन की कोपी के रूप में दुकांदर इसे ब लेकिन इसके अंदर हार्डनस काफी है दोस्तों देखिए इसकी क्वाल्टी थोड़ा थोड़ा की बहुत लोग है दोस्तों और यह मार्किट में आपको 60-70 रुपए की मिल जाती है लेकिन कुछ दुकांदर इसका फाइदा उठाके इसको डेड़ सो से डाइसो रुपए क के बीच में सेल करते हैं क्योंकि यह आईफॉन की है इसलिए ठीक है दोस्तों अब हम बात करते में नहिसक। और एक चीज़ दी हुई है इसके अंदर लगी 35 भी है और आइफोन केबल भी है देखे जैसे हम इसको यहां से ओपन करते तो यह पैटिसों का यह काम करेगी कि देखे दोस्तों कोई भी नॉर्माल सैमसंग का फोन जिसके अंदर यह असानी से लग जाती है देंगी दोस्तों जितनी एनर्जी आउटपूट है उतनी इनपूट इन केबल्स के अंदर नहीं मिलती है अब इसको यहां फिट कर देते हैं तो आइफोन फाइव का केबल के बारे में काम करेगी पर यह मार्केट में 60-70 रुपे में मिल जाती है दोस्तों अब अब लास्ट में हम बताते हैं आपको इस सब म लेंद्ध भी काफी है देखिए और दूखरी बात यह है दोस्तों इसको जैसे हम स्ट्रेच करते हैं और यह अपनी जगापर आके फिट हो जाती है फोल्ड हो जाती है यह पोर्टेबल इसलिए है दोस्तों कि वही हम इसको कि यह कैरी करने में बहुत है असान है देखिए एज़े की और बहुती छोटी है जेब के अंदर असानी से डल जाती है फोल्ड करने की प्रोब्लम नहीं है जैसे मोस्टली केबल्स फोल्ड करते हुए खराब हो जाती है इसके अंदर 0% चांज से खराब होनेगा और एक प्लास्टिक की डब्बी के आकार की यह केबल है मेरे को मार्केट के अंदर यह असानी से 120-150 रुपए के अंदर मिली है अब भी इसको 120-150 रुपए के अंदर असानी से ले सकते लेकिन यह मोस्टली दुकानों पर अवेलिबल नहीं है दोस्तों अगर आप कोशिस करोगे तो आपको भी असानी से मिल सकती हैं आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा दोस्तों जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए सेर के लिए और यह नीचा जो बैल आइकन दिख रहा है इसको क्लिक करना मत भूलिए ओके दोस्तों बबाए थैंक्यू अगली बार फिर मिलते एक अगली वीडियो के साथ में